हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बात की जाएगी आपके बेबी के हलचल के ऊपर। दोस्तों, गर्भ में अगर baby boy है तो वो कितने महीने में हलचल स्टार्ट कर देता है और अगर गर्भ में बेबी गर्ल है तो वो कितने महीने में हलचल करना शुरू करती है। कोई भी प्रेग्नेंट महिला इस बात को कब से और कितने मंथ से समझ सकती है। दोस्तों, कहा यह जाता है कि अगर आपको तीन से चार महीने में हलचल समझ में आती है तो आपने लड़की कंसीव करी है, लेकिन वहीं पे चौथे मंथ से छठवें मंथ तक आपको अगर हलचल समझ में आती है, यानी हलचल आपको लेट समझ में आती है, तो फिर आपने एक baby boy को कंसीव किया है। दोस्तों, ये ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कही गई बातें होती हैं। ये बातें कहाँ तक सही होती हैं और इसका साइंटिफिक नज़रिया क्या है, मैंने अपनी pregnancy में क्या एक्सपीरियंस किया, सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। दोस्तों, हमारे आसपास के लोगों के द्वारा, हमारे आसपास की प्रेग्नेंट महिलाओं के द्वारा क्या कहा जाता है, इन सारी बातों को आज मैं इस वीडियो में कवर करने वाली हूं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी करें। उसके पहले दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि ये चैनल या ये वीडियो किसी भी gender prediction को बढ़ावा नहीं देता है। केवल आपकी मन की जिज्ञासा को शांत करने और आपको जागरूक करने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। तो आइए गाइस, वीडियो को देख लेते हैं। बच्चे की हलचल किसी भी प्रेग्नेंट लेडी के लिए एक बहुत ही खूबसूरत एहसास होता है। कोई भी लेडीज़ जब प्रेग्नेंट हो जाती है तो वो इस मोमेंट का इंतज़ार करती है कि कब हमें हलचल समझ में आएगी। दोस्तों, आपकी pregnancy में 16 से लेकर 24 वीक के बीच आपको हलचल महसूस हो सकती है। अगर आपको इस बीच हलचल नहीं महसूस होती है तो फिर आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए, उन्हें सारी बातें बताना चाहिए। क्योंकि कई बार होता ये है कि महिलाएं शुरू-शुरू में जब प्रेग्नेंट पहली बार होती हैं तो वो हलचल को महसूस नहीं कर पाती हैं और डॉक्टर के पास जाती हैं। डॉक्टर्स के द्वारा अल्ट्रासाउंड से उन्हें पता चल जाता है कि बेबी हलचल कर रहा है या नहीं कर रहा है। क्योंकि यहाँ पर अगर बेबी हलचल कर रहा है, केवल आप महसूस नहीं कर पा रही हैं, तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आपका बेबी हलचल नहीं कर पा रहा है तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार महिलाएं हलचल को महसूस करती हैं लेकिन वो हलचल नहीं होती है। कई बार आपके पेट में गैस बन जाती है, गैस के बबल्स बन जाते हैं, जिसके कारण आपको ये लगता है कि बेबी हलचल कर रहा है। कुछ महिलाओं को बेबी की हलचल तीसरे मंथ से ही समझ में आने लगती है और कुछ महिलाओं को पाँचवें मंथ के बाद बेबी की हलचल समझ में आती है। गाइस, अगर आप पहली बार माँ बनने जा रही हैं तो आपको बेबी के हलचल, बेबी के मूवमेंट समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आपको बेबी की हलचल जब ज़्यादा समझ में आने लगती है तब आप समझती हैं कि बेबी ने हलचल किया है। लेकिन कुछ महिलाएं जो पहले से माँ बन चुकी होती हैं, उनकी दूसरी pregnancy या तीसरी pregnancy होती है तो वो आसानी से बेबी के हलचल को समझ पाती हैं।
ये तो हो गई नॉर्मल बातें। दोस्तों, अगर बेबी की हलचल से साइंटिफिकली देखा जाए तो बेबी के जेंडर का कोई भी कनेक्शन नहीं होता है। मेडिकल साइंस इसे बिल्कुल भी नहीं मानती है। किसी भी बेबी की हलचल जल्दी तभी आती है जब वो स्वस्थ होता है और उसका डेवलपमेंट अच्छी तरह से हो रहा होता है। लेकिन अगर आपको बेबी की हलचल कम समझ में आती है या बहुत लेट समझ में आती है, इसका मतलब ये नहीं है कि बेबी स्वस्थ नहीं है, वो थोड़ा कम रिएक्ट कर रहा है। लेकिन गाइस 24 वीक से ज़्यादा अगर आपकी pregnancy को हो चुका है, उसके बाद भी आपको बेबी की हलचल नहीं समझ में आई है तो प्लीज़ एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। हर बच्चा अलग होता है, उसका मूवमेंट अलग हो सकता है, कोई बच्चा पहले या कोई बच्चा बाद में हलचल कर सकता है, इसका baby boy या बेबी गर्ल से कोई भी कनेक्शन नहीं है। दोस्तों, मैं अपनी बात करूँ तो मेरा baby boy जो हुआ था वो पहले ही हलचल करने लगा था और बेबी गर्ल में भी मुझे हलचल पहले ही समझ में आ गई थी, यानी तीन से चार मंथ में मुझे दोनों बेबीज़ की हलचल समझ में आने लगी थी। वो आपके समझने के तरीके में भी होता है कि आप जान पाती हैं अपने हलचल को या नहीं जान पाती हैं। हलचल को लेके बेबी प्रिडिक्शन करना ये दोस्तों लोगों की बातें होती हैं, लोगों के द्वारा लगाए गए अंदाजे होते हैं। ये अंदाजे कभी सही हो जाते हैं, कभी गलत भी हो जाया करते हैं। निश्चित नहीं है कि इससे baby boy या बेबी गर्ल का पता लगाया जा सकता है।